आज हम आईटाटेस.com इस वेबसाट पर आईटाए के इंस्ट्रक्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्ट। इस वेबसाटेस.com इस वेबसाट पर आईटाए में होने वाली सभी प्रकार की टेस्ट उपलबता हैं। इस वेबसाट के सहाइता से अपनी टेस्ट क्रिएट कर सकते हैं। और वह टेस्ट ITS के छात्रों को ओनलाइन प्रोवाइड कर सकते हैं। बच्चों ने दी गई सारी टेस्ट की दीटेल्स और अपडेट्स भी वेरेख सकते हैं। ओनलाइन एक्साइम के लिए ITS.com यह एक अत्यनत उपयुक्त प्लाटफॉर्म हैं। जहां पर इंस्ट्रक्टर्स अपनी टेस्ट आसानी से बना सकते हैं। कस्टम एक्साइम्स बनाने की सारी प्रोसेस इस वीडियो द्वारा हम देखेंगे। ITS.com इस साइट पर कस्टम एक्साइम्स क्रियेट करने के लिए सबसे पहले इंटरनेट के कोई भी ब्राउजर की सहायता से गुगल सर्च पर हम ITS ऐसा टाइप करेंगे। इसके सर्च करते ही आने वाली पहली लिंक पर हम क्लिक करेंगे। लिंक क्लिक करते ही ITS पर पर्टल की होम स्क्रिन हमें दिखाईन देंगी। ITS के इस होमपेज से हम कस्टम एक्जाइम्स इस टैप को क्लिक करेंगे। यहां से हम कस्टम एक्जाइम्स क्रियेट कर सकते हैं। कस्टम एक्जाइम को क्लिक करते ही आपको यहाँ पर as a teacher लॉगिन करना पड़ेगा अगर आपका already account create होगा तो email ID और password डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं या फिर new instructor लॉगिन के लिए आपको sign up पर क्लिक करना है sign up पे क्लिक करते ही sign up form दिखेगा यहाँ पर instructor को उसका पूरा नाम जहाँ पर वो काम करता है उस institute का नाम उसका mobile number और सही password देना जरूरी है उसके बाद sign up पटन पे क्लिक करना है यहाँ पर login form बरने का एक example बताया गया है sign up करते ही आपका custom exam का account create हो जाएगा उसके बाद email ID और password डाल कर instructor को login करना होगा login करते ही custom exams का dashboard दिखाई देगा यहाँ पर right site में मेरा account open दिखाई दे रहा है IT का कोई भी instructor custom exams का account create कर सकता है उसके बाद अपनी choice के अनुसार question सेट तायार कर ITS के छात्रों के लिए distribute कर सकता है आपको IT test portal के custom exams के dashboard पर create test पे click करना है ऐसा करते ही नई test के बारे में सभी जानकारी आपको feel करनी होगी जैसे कि test का नाम, test में होने वाले questions की संख्या, test के total marks और passing marks की संख्या भी देनी होगी test का status आप active या inactive भी कर सकते हैं, मतलब जब वह test active होगी तो student वो test दे पाएंगे और जब वह test inactive होगी तो वह test नहीं दे पाएंगे यह setting सब instructor अपने हिसाब से कर सकता है test के सारे questions randomly यानि अपने आप change करने होगे तो आप random question test के यहाँ पर yes कर सकते हैं इस option से सभी बच्चों को दिखाई जाने वाले questions की positions हर बार change होगी इसी प्रकार test के सारी details देने के बाद add new question इस बटन पे क्लिक करना है ऐसा करते ही आपको नई window दिखाई देंगी यहाँ पर आपको question टाइप करना है और उस question के answer के 4 परियाएं आपको देने होगे जो correct answer है वो भी आपको देना ज़रूरी है सही जवाब दिए गए परियाव में से ही होना चाहिए question को दिए गए points या marks पे आप यहाँ पर देने होंगे इसके बाद save button की सहायता से हम question save कर सकते है हमारी question में अगर हमे mathematical symbols add करने होंगे तो वो भी हम कर सकते हैं question में symbol add करने के लिए आप दिए गए list से कोई भी symbol select करना है और copy symbol इस बटन पे क्लिक करके यह symbol question में paste करना है इसी प्रकार अगर हमें question में कोई diagram या image add करनी होंगी तो आप choose file इस tab को क्लिक कर सकते है और अपने computer में save की होई कोई भी image select करके open बटन की सहायता से यह image file अपने question में add कर सकते है इंस्टक्तर ने इसी प्रकार create की गई test को attractive करने के लिए वह background theme भी दे सकता है इसके लिए set theme पे क्लिक करना होगा colorful background से बच्चों को test देने में interest निर्मान होगा इसी प्रकार instructor अपनी choice के अनुसार number of questions एड़ करके test create कर सकता है यहाँ पर right side में दिखाए गए red या delete बटन से आप कोई भी question delete भी कर सकते है और अन्त में save बटन की सहायता से आपको यह test save करनी है इसी प्रकार create की गई सारी test की list view all test पे क्लिक करते ही दिखेगी यहाँ पे आपको test creation की date, test का नाम, question की संख्या और test link दिखेगी right side में दिए गए edit tab की सहायता से हम कोई भी test में कुछ भी changes कर सकते है या फिर test delete करनी होंगी तो वो भी कर सकते है test run या execute करने के लिए पहले copy to clipboard बटन पे क्लिक करना है उसके बाद internet browser के address पार पे जाकर वह link right क्लिक करके paste करते ही test execute हो जाएगी instructor ने create की गई test की testing यहाँ पर as a student करनी है चातरों में exam links देने से पहले यह testing करनी अत्यन्त जुरूरी है इसके लिए कोई भी student का नाम, mobile number, email ID और ITI का नाम देकर start exam बटन पे क्लिक करना है उसके बाद दिये गवे questions का उच्चेत answer सिलेक करके next बटन से अगले सवालों को भी जवाब देने है यहाँ पर दिये गए translate बटन को क्लिक करने से हम question में question को कोई भी भाषा में translate कर सकते है इससे चातरों को question का मतलब समझने में आसानी होंगी इसी प्रकार सभी questions के answer सिलेक करके last में submit test बटन पर क्लिक करना है test submit करती ही test का result दिखाई देगा view answer बटन पर क्लिक करते ही सारे questions और उसके right या wrong answers दिखेंगे instructors को यह एक बार फिर से cross check करना अत्यनता ज़रूरी है इस exam result की PDF फाइल भी हम download कर सकते है इसके लिए export PDF पर क्लिक करना होगा इस test result की PDF फाइल आपको आप दूसरी नाम से भी save कर सकते है save की गई PDF फाइल आपको दिखाई देगी यह file open करके आप test result देख सकते है ITS के छात्र इसी प्रकार अपनी test attempt करने के बाद यह PDF फाइल save या print करके अपने record के लिए रख सकते है इसी प्रकार custom exam की सहायता से कोई भी idea के instructor अपनी धेर सारी test create कर सकता है और अधिकतम test देकर अपने students की knowledge की testing भी वो कर सकता है instructor ने दी गई test कितने बच्चों ने solve की है इसके बारे में जानकरे के लिए dashboard के result टैब को क्लिक करना है यहाँ पर instructor ने design की गई सारी test और उसके test को साथ में दिखेंगे कोई भी test की view summary बटन क्लिक करते ही दिखाई देगी यह details instructor प्रिंट निकाल कर अपने record के लिए रख सकता है इससे कितने बच्चों ने test दी है और उन्हें कितने marks मिले है इस सभी की जानकरी समझने में आसानी होंगी ऐसे ही test करने के लिए मेरी तरब से आपको धेर सारी शुपका एमनाए So, please kindly visit ITI test portal and create your own custom exams for ITI trainees Thank you very much Myself, Mrs. Swati Amit Zavari, Craft Instructor, Hoopa